समस्कार किसान वाईयों मैं स्वागट करता हूं अपनी यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार जैसे कि आप सामने देख रहे हूं डारलार हमारे खेत में लगूई है कोई ज्यादा बीसेस हमने बोई नहीं है दो कुंटल डालर है हमारे लेकिन इस बार जो कोहरा गिरा था इसमें काफ़ी नुक्सान हमें पोचाया है जैसे कि आप सामने लाइब देख सकते हूं कितनी गेटीया दिख रही है एक यह गेटी मगर इसमें कुछ भी नहीं है पूरी पोहची हूं के हूं यह गेटी सुख गयी है कुछ इस प्रकार की प्लाट की कंडिशन कर दी कितना का नुकसान हुआ है देख सकते हूँ आप जाने कि 25-30 % घेटी है हमारी सूप चुकी हैै अभी सेकेंड बार का फूल आने श्टार्ट हुए हैं मगर सेकेंड बार के फूल में इतने दम नहीं रहते हैं सभी जानते हैं हर किसान भाई जानते हैं कि पहली बार के जो फूल आते हैं उनकी बात अलग रहती है दूसरी बार के फूल में कोई इतना बिसेस फाइदा मिलता नहीं है क्योंकि चने खेद भर लेते हैं और फिर चने को गेप नहीं मिल पाता है, इसलिए उपपर उपपर चोटी चोटी पे फूल आता है, इस कारण से काफी नुकसान हमें देखने को इज़वार मिल रहा है चने की खेती में, छोटे चने की कुछ इस प्रकार कंडिसन बनी हुई है, डालर हो ये छोटा दोनों कारी बरतन कर लेता है, मगर डालर ऐसा नहीं है, और इसमें काफी टाइम बाद यहोंकी जमीन में चने लगाये थे, हलकलका सब बुड़ा उमाले का सिखा है था हमें देखने को मिल रहा है, इसलिए हम भंगी साइट का भी इस प्रेस में ले रहे हैं, इसमें हम बोरान ले बिद्धूत ले रहे हैं, और स्वाधिन ले रहे हैं, जिसमें टेभी कोनोजोल 10% और सलफर 65% आता है, और हीमावेक्टिन और 44 ले रहे हैं, इतना कॉंबिनेशन हम डाल रहे हैं, अब देखते हैं क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलता है, हाला कि फूल तो कहीं कहीं पर आना स्टार्ट हुएं कुछ इस प्रकार, फूल दिख रहे हैं, मगर पोधे के हईट अधिक होने के कारण, यह देख सकते हो, पोधे में जो पहला बगर नीचे का था, वो खराब हो गया, पूरा डेमेज हो चुका है, यह, कितने फूल ट्रोफ हो है, एक यह फूल, कितने आप सामने लाइब देख सकते हो, यह जो कोहरा पड़ा था, उसने इतना अधिक नुकसान पहुचा है चैने की फसल में, जो कोई हद नहीं, यह देख सकते हो, नीचे से बगर था पूरा, मगर कोई काम का नहीं रहा, हमारे ठेकेदार को पाइप मिलता हुआ एक, देखते ह अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाल